डबूल विजन यानि डिपलोपिया एक ऐसी समस्या है जो आपको अपने दिन चर्या का काम नहीं करने देती। आपको एक अक्षर का दो एक ऑबजेट का एक का दो इस तरह का विजन आता है और आप नठीक से लिख पाते हैं नठीक से पढ़ पाते हैं नठीक से कोई महीन काम कर जाते हैं और आप एक्सिडेंट्स को प्रोन हो सकते हैं जब आपको सही विजन नहीं होगा आप गाड़ी चला दे तो आपको एक्सिडेंट किसी को हो सकता है इसलिए विजन के इस एंगिल का कियर करने के लिए ये वीडियो हम आपके लिए लेकर आए हैं आज हम आपको बताएंगे इसी समस्था से निजात पाने की कुछ कारगर दबाएं नमस्कार साथियों डॉक्टर रुमंग खन्ना हुम्योपैते क्लिनिक के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे डिप्लोपिय यानि डबुल विजन के विशय में डबुल विजन एक बहुत ही रिटेब्ल कंडिसन होती है जो मरीश को बहुत परिशान कर देती है क्योंकि ये आँख एक आइना होता, एक परदा होता है, जरिया होता इस संसार को देखने का और इसमें आपको जब double vision बनने लगता है तो आप परिशान हो जाते हैं क्योंकि यहाँ accident cause कर सकता है यहाँ आपको day-to-day work, writing का, reading का यहाँ work नहीं करने देता और आप परिशान लेते हैं तो आपको बहुत चिंता करने की जबूरत नहीं है, होमियोपैती में बहुत कारगर दबाये आती है आज हम आपको बताएंगे उसी में से कुछ कारगर दबाये सबसे पहले साथियों जान लेते हैं कि double vision होता क्या है double vision यानि diplopia वहाँ इस्तिती होती है कि जब आपके जो vision होता है वहाँ proper retina पे नहीं बन पाता चाहे आपके pupil की दिक्कत हो, चाहे आपके eye muscles की दिक्कत हो, चाहे cornea की दिक्कत हो, चाहे retina की दिक्कत हो तो इन विश्यों के कारण eye के किसी भी part के बीच के derangement जब हो जाता है, तो आपको सिकायत हो जाती है double vision की symptoms की बात कर लेते हैं साथियों, diplopia का symptom आपके सर में दर्ध होना, आपकी eyes को cross होना, मतलब eye का alignment proper ना होना आपको fatigue आना, double vision दिखना, blurry vision दिखना, यहां सर तमाम समस्या हैं हो सकती हैं आपको diplopia के कारण कारणों की बात कर लेते हैं साथियों, diplopia का कारण कहीं भी हो सकता है जहां पे आपकी cornea disturb हो, आपकी nerves disturb हो, आपकी pupil disturb हो, आपकी brain disturb हो, आपकी जो eye muscles हैं वो disturb हो तो अगर इन 5 बिंदूओं पे कहीं भी disturbance है, तो वही आपकी diplopia का कारण है लेकिन साथियों समस्या है तो उसका समाधान भी है, हम आपको बताएंगे कुछ कारगर homeopathic दवाएं जो आपकी diplopia को ठीक कर सकें, double vision को आखके ठीक कर सकें और आपका जो रोज मरा का कार है वो साथियों या बता दें, यहां दवाएं आपकी जानकारी के लिए हैं, कोई भी दवा बिना कुसल्ची के सक से पूछें, मत लीजेगा, तो साथियों चलते हैं उस सफर पे जिस पे आपको बताते हैं, diplopia यानि double vision, यानि एक का दो दिखने की कारगर homeopathic दवाएं, एक सिंट साथियों तो इस सिंटी को ठीक करने के हुमियों पेटी में बहुत कारगर दवा है, aurum metallicum, aurum med 30 power में दो दो बून दिन में तीन बार आप हर उस मरीज को दे सकते हैं, जिसको की सामने जो अक्छर हैं, वो एक दूसरे में समा जाते हैं, cross कर जाते हैं, double vision दिख रहा हूँर अ साथियों तो इस सिंटी को ठीक करने के हुमियों पेटी में बहुत कारगर दवा, aurum med 30 power में तो दो बून दिन में तीन बार आप यहां दबा लेके स्वास्तला प्राप्त कर सकते हैं, साथियों, एक सिंटम आता है डिपलोपिय का, कि मरीज को double vision दिख रहा है, और उसके सर म में दर्द हो, और साथ में आपको weakness हो और चक्कर हो, तो उस इस्टिती को ठीक करने की हुमियों पेटी में बहुत कारगर दवा है, जलसीमियम सेमी परवाईनम, जलसीमियम 30 power में, दो दो बून दिन में तीन बार हर वहां मरीज ले सकता है, जिसको double vision दिख रहा हो, सर में द बहुत कारगर दवा हो सकती है, एक स्थिती सातियों आए, जब आपका doctor कहे कि साब आपकी ice का tension बहुत जादा है, वो check up करेगा और कहेगा ice का tension बहुत जादा है, और मरीज को diplopia है, तो अगर यहाँ स्थिती हो, कि ice का tension बहुत जादा हो, और मरीज को diplopia हो, तो इस स्थिती क ठीक करने की भी होमियोपैती में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है औरम फुलियटम यहां दवा 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन भार देकर मरीज स्वासलाब प्राप करता है उस इस्थिती में कि जब मरीज का आई टेंसन बहुत ज़्यादा है और मरीज को डिपलोपिया है एक इस्थिती साती हो आती है कि आपकी आँख में कभी चोट लगी हो अगर आपकी आँख में चोट लगी है कभी इंजिरी हुई है आईस को और आपके डबल विजन है तो उस्थिती को ठीक करने के हुमियोपै बहुत कारगर दबाए आणिका आम तोर पर देखा जाता है जो छोटे बच्चे होते हैं आप उनको कभी गोद लिए तो कभी बच्चे हाथ मारते थे उनको तो समझ नहीं होती वो क्या कर रहे हैं लेकिन आपको नुफसान पहुंच जाता है तो इस तरह को जो ब्रूस्ट इंजिरी हो इसमें आणिका बहुत काम आती है और आपके डबल विजन को ठीक करती है एक साथ के सिंटम आता है मरीज जब लिखता है तो उसको लेटर डबुल दिखता है और जब मरीज पढ़ता है तो उसे ठीक दिखता है तो जब राइटिंग के समय मरीज को डबल सकते हैं जब मरीज को लिखने पर डबूल दिख रहा है और पढ़ने पर सिंगल लिख रहा है तो डिपलोपिया के इस केस में इस सिम्टम पर ग्रिफाइटिस मरीज को बहुत मदद कर सकती है एक सिति आती है सातियों आखों का भ्हेंगा पन हो इस्क्विंट हो एक शींटम भी है यहां दिपलोपिया का आखें में स्क्विंट हो भ्हेंगा पन हो आई बॉल्स प्रॉपरली इलाइन ना हो और आपको Thermal इस ती को ठीक करने के हविएपैती में बहुत कार्गर्ण दबा है दिनकम मिटैलिकम इस इस स्थिति में स्वास्त लह प्राप्त कर सकते हैं एक साथियो इस स्थिति आती है कि मरीज जब एक आख से देखता ह不好 उसे सही दिखता है लेकि जब दोनों आखों से देखता हो तो डबूल विजन दिखता हो तो इस यसी ठीक हो ठीक करने के हुमियोपेटियों बहुत कारगर दवा है सेनेगा सेनेगा 30 पाउर में 2-2 बून दिन में 3-12 पैसे मरीज को दे सकते हैं जिसको सिंगल देखने पे एक आख से देखने में ठीक लगता हो और दो आख से देखने में डबल विजन होता हो सेनेगा साथी ओग कैटरैट का जो जिनके सरजरी होती है उनके जो लेंस के फ्रैग्मेंट्स रह जाते हैं आखों के अंदर laser surgery के बाद उसको dissolve करने की भी बहुत अच्छी दवा है तो अगर किसी के catrat surgery हुई है तो उसके बाद वाद Sinega को एक महिने तक ले सकता है 30 power में उससे उसके lens के fragments भी dissolve हो जाते हैं जिनको क्या आखों को जरुवत नहीं है तो Sinega बहुत अच्छी दवा है साथियों double vision की एक सिति आती है साथियों diplopia की कि मरीज की पलकें गिरती है double vision है और साथ में आपकी drooping of eyelids हो रहा है तो अगर यहाँ सिति हो कि एक तो आपको double vision हो रहा हो और आपकी पलकों पे बहुत भारी पन हो पलकें रोक ना पा रहे हो उपर आके खुली ना रख पा रहे हो तो उस इस्तिती को ठीक करने के लिए और diplopia को ठीक करने के लिए होमियोपेटी में बहुत कारगर दवा है कॉस्टिकम आप कॉस्टिकम 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार लेकर स्वास्त लाब प्राप कर सकते हैं एक इस्तिती सातियों आती किसी मरीज को double vision हो खासतोर से candle light में नॉर्मली वो ठीक देखता हो लेकिन जब मुंबत्ती में देखता हो तो उसको double vision दिखता हो तो अकर यहाँ इस्तिती हो कि किसी focused point of light पे जब वो देखता हो तो उसको double vision दिखता हो तो इस्तिती को ठीक करने की हुमियों पेथियों बहुत कारगर दवा है alumine alumine 30 power में दो-दो बून दिर में तीन बार आप ऐसे मरीज को दे सकते हैं यहाँ दवा मरीज को स्वास्त लाब देगी और फाइदा करेगी इक स्थिती आती साथियों कि आपकी आँखें कमजोर हैं और आपको double vision दिख रहा है तो अगर यहाँ स्थिती हो कि आपकी eyes weak हो और आपको double vision दिख रहा हो दिपलोपिया हो रहा हो तो इस स्थिती को ठीक करने की बहुत कारगर दवा है natrium neuraticum natrium neurone empower की तीन खुराग पंच पंच मिट के फासले पर weekly आप ले सकते हैं अगर आपको double vision दिख रहा है नमकीन चीजें आपको बहुत पसंद है और गुस्सा आपको जादा आता है तो अगर यहाँ symptom हो तो natrium neur आपकी drug of the choice हो सकती है एक साथियों स्थिती आती है कि मरीज वेग बाते करता हो उसकी एक आदत हो लेसिवस मीनिया की लेजिवस मीनिया माने कि जो है नुडिटी की बात करता हो तो अगर यहां इस्तिती हो कि लेजिवस मीनिया हो और उसको डिपलोपिया हो मरीज को तो इस्तिती को ठीक करने की बहुत कारगर दवा है हायोसाइमस नाइगर आप हायोसाइमस नाइगर 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बार देकर ऐसा मरीज जिसने अपने वक्त पे अपने कम उमर में शेल्फ मिस्चरबेशन बहुत करा हो और जो हर समय लेजिवस ड्रीम्स आती हो लेजिवस मीनिया हो गंदी आदते हो तो ऐसे मरीजों को डबल विज सातियों किसी मरीज को डिपलोपिया हो और चक्कर आ रहे हों तो कर यहां स्थिति हो कि चक्कर आ रहे हो वर्टाइगो हो और डिप्लोपिया हो तो इस स्थिती को ठीक करने की होमियोपेथी में बहुत कारगर दबाए फाइटोलका आप फाइटोलका डिकैंडरा थर्टी पावर में दो दो बून दिन में तीन बाल ले सकते हैं यहाँ दबा आपके वर्टाइगों को रोखेगी चक्कराने को रोखेगी और आपके डिप्लोपिया को ठीक करेगी फिर सातियों एक इस स्थिती आती है कि मरीज को दो विजन दिख रहे हों जिसमें की सभी में nostalg примости 3 इतार एक सब्सक्राइड कि एन सब्सक्राब आएक में मधे to परीजर एक एंधर ये योगय खैजरे में ह pricing वे doğru दवा देखे होरिजॉंटल डिपलोपिया में स्वासला प्राग कर सकते हैं एक स्थिति साती हो आती है किसी मरीज को डिपलोपिया हो और उसकी आखों में दर्द हो रहा हो तो इस स्थिति को ठीक कर दें कि होगी हो प्वैथी में बहुत कारगर दवा है बलेडोना आप करेगी और आखों में लाली बीश सकती है यहा भी बलेडोना का एक स्थिति हो कि मरीज को डिपलोफिया हो डबल विजन हो लेकिन उसमें जो दो दो इमेज एक इमेज की बन रही एक इमेज थोड़ी नीचे हो और एक मेज थोड़ी उपर हो तो अगर यह नउन alignment of double image है मतलब एक तो एक की दो बन रही है उस पर भी एक थोड़ी नीचे और एक उपर है तो अगर यहाँ symptom हो सातियों तो इस हिस्थिती को ठीक करने की हुमियोपेथी में बहुत कारगर दबाए सिफ्लिनम सिफ्लिनम वन एम की तीन खुराग पच-पच मिट के फासले पर आप वीकली ले सकते हैं इससे जो आपको इस उपर नीचे दिखने वाला non-alignment double vision है यहाँ ठीक होगा और आपको स्वास्तलाब होगा यह सातियों को दबाएं थी double vision यानि डिप्लोग किया की दबाएं सातियों बहुत कारगर हैं आपको इस समस्या से बाहर भी निकालेंगे लेकिन हम आपसे यह निवेदन करेंगे सातियों कि कोई भी दबाएं बिना कुसलची की सक से प्रस्राइब कराएं मत लीजेगा क्योंकि हर व्यक्ति की स्थितियां सिम्टम और प्रस्थितियां भीन होती है लाखन में भी को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा अपने चैनल को आपने सब्सक्राइब कर रहोगी आने साथियों से सब्सक्राइब कराईएगा और बेल आइकन को क्लिक करके सबसे पहले सबसे नया वीडियो योही प्राप्त करते रहिएगा आपका साथियों इती देर अपना वक्त हम लोगों को देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद क्यों चर्पUhच जब करना वड़ियों नया वीडियों संसे ऑनिग सबस्दें गमािएग धन्यवाद पत вн disg befाना वक्त VC कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो